नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम UPSSSC ASSISTANT ACCOUNTANT भर्ती के बारे में बात करेंगे जो 2016 में जिसका विज्ञापन निकला था, दूसरी भर्ती थी ये। और आज लगभग एक साल बाद हम इस Assistant Accountant भर्ती के लिए वीडियो जारी कर रहे हैं। इसके पहले हमने 12 अगस्त 2018 को एक वीडियो जारी किया था जिसमें आप लोगों को पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी थी कि Assistant Accountant भर्ती जो है वो शायद पूरी नहीं हो पाएगी। हमारा 12 अगस्त 2018 का एक वीडियो है दोस्तों, उसमें सारी चीज़ों को क्लियर किया गया था कि ये भर्ती जो है वो सरकार के कुछ अफसरों और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ज़्यादा गलती नहीं है, गलती ज़्यादा निदेशक कोषागार की है, जिन्होंने गलत अधियाचन भेजकर इस भर्ती प्रक्रिया को शुरू करवाया। आयोग की गलती कहीं से नहीं है। दोस्तों इस वीडियो को बहुत ही ध्यानपूर्वक, बहुत ही सहनशीलता से सुनिएगा, तभी आप लोग हर एक चीज़ समझ पाएंगे। अगर आप लोग गुस्से में या द्वेष भावना से या इस वीडियो को देखेंगे तो दोस्तों आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियरली समझ में नहीं आएंगी। बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा आप लोग। जो गलती दूसरे के स्तर से की जाए उसके लिए अपने आप को दुख नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो बिल्कुल अपने आप को परेशान मत करिए। मानते हैं आप लोगों के इतना समय बर्बाद हो गया, 3 साल का समय आप लोगों का बर्बाद कर दिया आयोग। आयोग ने नहीं बर्बाद किया, आयोग की इसमें किसी भी तरह की कोई गलती नहीं है। ये सरकार के और कुछ अफसरों और कुछ कर्मचारियों की गलती है जो अपना काम ढंग से सही तरीके से नहीं करते या करना ही नहीं जानते, जो है ये उन लोगों की गलती है। और मैं उम्मीद करूंगा और मैं ये विनती करूंगा और निवेदन करूंगा हाथ जोड़कर कि ऐसे लोगों के खिलाफ सरकार सख्त से सख्त कार्रवाई करे, क्योंकि कुछ चुनिंदा लोगों की गलती की वजह से लाखों बच्चों का भविष्य तो ख़राब होता ही होता है। और दूसरी बात, सरकार की जो छवि होती है उस पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। तो मैं हाथ जोड़कर सरकार से निवेदन करूंगा कि इस मामले में जिन भी लोगों की गलती है उस उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करें, क्योंकि इतने अभ्यर्थियों का भविष्य उन्होंने दांव पर लगा दिया है और उनका कोई कुछ नहीं जाएगा, जाएगा सिर्फ अभ्यर्थी बच्चों का, जो लाखों बच्चे जिन्होंने फॉर्म दिया है और 3 साल से Assistant Accountant भर्ती में चयनित होने के सपने देख रहे हैं और घर वालों को ये बता के रखा है कि Assistant Accountant के रिजल्ट आने वाला है, हमारा उसमें सिलेक्शन हो जाएगा। तो ऐसे लोगों के सपनों के साथ जो खिलवाड़ करते हैं लोग, जो नौकरी के साथ जिन्होंने कभी बेरोज़गारी का दंश ना झेला हो, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों, ये सारी चीज़ शुरू हुई एक एक लेटर से, जो कि शासन का एक लेटर है, जिसमें ये कहा गया है कि 540 पद जो सहायक कोषागार लेखाकार के थे उन पे जो है वो चयन प्रक्रिया को निरस्त किया जाए। आइए देख लेते हैं वो लेटर भी कैसे क्या है, वो लेटर जो है।
तो दोस्तों ये लेटर है वित्त सेवाएँ अनुभाग तीन का, जो कि इन्होंने भेजा है विशेष सचिव दयाशंकर सिंह जी ने, सचिव अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को और निदेशक कोषागार लखनऊ को। इसमें रिट याचिका संख्या के बारे में जो जिक्र किया गया है, जिस रिट याचिका संख्या पैंतीस बाईस एम एस मिसलेनियस अनूप सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य। दोस्तों ये रिट याचिका ही आपकी मेन रिट याचिका है, जो कि जिसमें सारी चीज़ें क्लियर की गई थी। आयोग ने भी क्लियर की थी इसी रिट याचिका को लेकर। यही रिट याचिका दोस्तों मेन है, जिसमें सारी चीज़ों के बारे में बताया गया कि क्यों, क्यों ये जो है सहायक कोषागार लेखाकार की जो भर्ती है वो गलत तरह से शुरू की गई, गलत अध्याचन भेजा गया। और इस, इसी रिट के बारे में आयोग ने एक नोटिस भी जारी की थी और हमारे Govt Jobs UP चैनल ने 18 अगस्त या 14 अगस्त अठारह, 2018 में एक वीडियो जारी किया था, जिसमें सारी चीज़ें क्लियरली बताई गई थी। आप में से कई सारे लोगों ने हो सकता है वो वीडियो अभी ना देखा हो, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से वो उस वीडियो को ज़रूर एक बार देख लीजिएगा, उससे आपको सारी चीज़ें एकदम पानी की तरह क्लियर हो जाएंगी। इसमें बात कर रहे हैं दो, दोस्तों देखिए कि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा जो पारित स्थगन आदेश है, जो क्योंकि इसी रिट याचिका में जो ये अनूप सिंह द्वारा जो रिट याचिका की थी, इसी में माननीय न्यायालय ने जो है आदेश पारित किया था कि जो भी आपका आ, ये जो सम्मिलित SAHAYAK LEKHAKAR एवं लेखा परीक्षक परीक्षा 2016 का चयन चल रहा है उसको जारी रखा जाए, लेकिन रिज़ल्ट तब तक नहीं घोषित किया जाएगा जब तक कि कोर्ट ऑर्डर ना कर दे। कोर्ट ने रिज़ल्ट जारी करने पर स्टे लगा दिया था, जिसके कारण आज तक जो है उसका रिज़ल्ट घोषित नहीं किया जा सका है। ठीक है, तो इस पे देखिए इन्होंने शासन ने जो अपना निर्णय दिया वो ये है कि प्रकरण में सम्यक विचारोपरांत सहायक कोषागार लेखाकार के 540 पदों के चयन हेतु दिनांक 5 जुलाई 2016 को यूपी ट्रिपल एस सी को प्रेषित अधियाचन वापस लिए जाने का निर्णय लिया गया है। दोस्तों इस बात से तो साफ जाहिर ये हो रहा है एक चीज़ कि जो भी अधियाचन भेजा गया था वो गलत था। इसी बात को, इसी बात की पुष्टि हमने अपने एक साल पहले वीडियो में की थी, जो हमने वीडियो जारी किया था कि जो ये अधियाचन भेजा गया है शासन, ये जो निदेशक कोषागार द्वारा 540 पदों के लिए, वो गलत भेजा गया है। तब आप में से कई सारे लोगों ने हो सकता है उस बात को नहीं माना हो, उस बात पे हम लोग हमारी बहुत आलोचना भी की थी, लेकिन खैर तो अब इन्होंने शासन ने भी ये बात मान ली है कि जो 540 पदों का जो अधियाचन भेजा गया था वो गलत था और उसे वापस लिए जाने का निर्णय शासन ने ले लिया है।
अधियाचन वापस लिए जाने का निर्णय दोस्तों, इसका सीधा सीधा मतलब ये होता है कि अब जो ये भर्ती जो आपकी सम असिस्टेंट कंबाइंड ASSISTANT ACCOUNTANT एवं ऑडिटर 2016 की जो भर्ती थी, उसमें से आपके 540 जो ये पद थे सहायक कोषागार लेखाकार के, वो सीधे सीधे हटा दिए जाएँगे। उसकी भर्ती जो है वो सीधे सीधे निरस्त हो जाएगी, उस पर अब आगे कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। जो बाकी बचे 1901 पद हैं, 1905 पद हैं, उन्हीं पे कार्रवाई आगे चलेगी, जो कि ओ लेवल वाले पद थे, जिसमें सब में ओ लेवल मांगा गया था और एक कोई और था, उसके बारे में अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। 1905 आपके 1901 पद के करीब आपका ओ लेवल के पद थे, 540 पद ये सहायक कोषागार लेखाकार के थे और बाकी एक और कोई डिपार्टमेंट था उसके पद थे। तो जिनमें से ये 540 के अधियाचन जो है वो निरस्त हो गया है, इस पर चयन कार्रवाई आगे नहीं होगी। तो देखिए लिख रहे हैं कि कृपया इस अधियाचन से संबंधित चयन प्रक्रिया को निरस्त किया जाए एवं कृत कार्रवाई से शासन को अवगत कराया जाए। अब आप में से कई सारे लोगों ने पूछा तो दयाशंकर सिंह जी विशेष सचिव नहीं हैं। दयाशंकर जी जो है वो विशेष सचिव वित्त देखते हैं और वित्त सेवाएँ अनुभाग तीन पूरा पूरा वही देखते हैं। तो इसमें आप बिल्कुल भी कोई दो राय मत रखिए कि ये जो पत्र है ये जाली है या फेक है, ये पत्र बिल्कुल सही है। वित्त सेवाएँ अनुभाग तीन के विशेष सचिव दयाशंकर जी ने ये पत्र जारी किया है। इसके पहले भी दयाशंकर सिंह जी ने इसी मामले में कई सारे पत्र जारी किए थे और जिलाधिकारियों को भी जारी किए थे, निदेशक कोषागार को भी जारी किए थे और सचिव UPSSSC को भी जारी किए थे। तो इस इस लेटर की जो वो ऑथेंटिसिटी है वो हंड्रेड परसेंट है, ये लेटर जो है फेक नहीं है। दोस्तों अब आगे बात कर लेते हैं। अब आप लोगों को हम फिर से डिटेल में समझाते हैं कि आखिर ये 540 पद जो है उसका जो है नोटिफिकेशन वो क्यों गलत है। दोस्तों ये भर्ती जो आपकी होती है निदेशक कोषागार लेखाकार वगैरह जो भी होते हैं, सहायक कोषागार लेखाकार की, इसकी एक नियमावली है Uttar Pradesh treasury clerical service 1978 की। 1978 में नियमावली बनी थी। उसमें प्रावधान ये किया गया था कि जूनियर क्लर्क पे भर्ती होगी, सहायक कनिष्ठ सहायक या उसको कनिष्ठ लिपिक कहते थे कोषागार, उस पे भर्ती होगी। उसके बाद सीनियर जो है अकाउंटेंट पे और जो सहायक कोषागार लेखाकार पे है उस पे उनको प्रमोट किया जाएगा। मतलब जो डायरेक्ट भर्ती होगी वो आपका जूनियर अकाउंटेंट पे ही होगी। जो डायरेक्ट भर्ती होगी वो आपका जूनियर अकाउंटेंट पे ही होगी। सहायक कोषागार लेखाकार के पदों पे डायरेक्ट भर्ती का कोई प्रावधान नहीं किया गया था, सिर्फ आपका प्रमोशन से ही वो पद भरे जाते हैं। कई सारे पद होते हैं ना, जैसे जो आप जूनियर लेवल पे भर्ती हुए तो आपको सीनियर आपको कर दिया जाएगा, सीनियर लेवल के पदों पे डायरेक्ट भर्ती नहीं होती। तो ये वही चीज़ थी। अब 1978 जो नियमावली थी उसमें ये व्यवस्था थी। इसके बाद सरकार ने इस मामले में कोई संशोधन किया नियमावली में कि नहीं किया, इस बात की किसी को कोई जानकारी नहीं, ना शासन को ना निदेशक कोषागार को, उनको कोई जानकारी नहीं। उन्होंने सीधा सीधा उठाकर निदेशक जो कोषागार थे उन्होंने कोषागार सहायक कोषागार लेखाकार के 540 पदों का अधियाचन उठा के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेज दिया, जो कि गलत था। गलत इसलिए था क्योंकि सहायक कोषागार लेखाकार के पदों पर डायरेक्ट भर्ती हो ही नहीं सकती है, इसलिए जो 540 पदों का अधियाचन जो भेजा था निदेशक कोषागार ने वो गलत था। इसके बारे में हमने आपको फिर से बताया, इसके बारे में हमने एक साल पहले ही जो वीडियो बनाया था उसमें जानकारी दे दी थी कि जो पद जो 540 भेजे गए वो गलत है। अगर, अगर सरकार ने 1978 की नियमावली में बाद में संशोधन किया होता कि चलो भैया सहायक कोषागार लेखाकार के पदों पर भी डायरेक्ट भर्ती हो जाएगी, तब तो जो अध्याचन भेजा था वो ठीक था, लेकिन सरकार को या निदेशक कोषागार को इस बारे में कोई जानकारी ही नहीं है कि ऐसा कोई संशोधन नियमावली में किया गया है या नहीं। इसलिए जो पदों, जो 540 पद भेजे गए थे उनका कोई भी जो है वो आधार नहीं बनता था, वो गलत अध्याचन जो है वो भेज दिया गया था। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद शासन जागा, जब कई सारे रिटें हुई, शासन जागा, जागा, शासन ने एक आदेश कर दिया कि जिलों में जो भी लोग जूनियर असिस्टेंट से सहायक कोषागार लेखाकार के पद पर प्रमोट किए गए थे उनको रिवर्ट बैक किया जाए जूनियर असिस्टेंट के पद पर जो है। इस, ये इसलिए किया गया ताकि जो आपके 540 पदों का अध्याचन भेजा गया था उस पर चयन की कार्रवाई हो सके। सरकार ने उस टाइम आप लोगों के हित में यह आदेश जारी किया था, लेकिन यह आदेश इसलिए गलत है दोस्तों क्योंकि जो आदमी, जो इंसान 20 साल पहले जूनियर असिस्टेंट के पद पर नौकरी पाया था ट्रेजरी में और वो प्रमोशन पाया सहायक कोषागार लेखाकार पे, 20 साल से वो मेहनत कर रहा है, वो नौकरी कर रहा है, उसको एक एक चीज़ की जानकारी है, उसको आप एक आदेश जारी करके रिवर्ट बैक नहीं कर सकते। कोर्ट, कोई भी कोर्ट इस बारे में निर्णय, इस बारे में सरकार का पक्ष नहीं देगा कि आप 20 साल 22 साल जो नौकरी करके आपने प्रमोट किया, आपने प्रमोट किया, खुद प्रमोट किया उसको सहायक कोषागार लेखाकार के पद पर, और अब कह रहे हैं कि उसको प्रमो, उसको डिमोट कर दिया जाए जूनियर असिस्टेंट के पद पर। ये कभी भी किसी भी कोर्ट में इस पक्ष में निर्णय नहीं हो सकता। यह आदेश हमेशा गलत था सरकार का, सरकार ने भले ही कर दिया हो यह आदेश, आप लोगों के पक्ष में आदेश किया था ताकि आप लोगों के चयन की कार्रवाई पूरी हो सके।
लेकिन कोर्ट ने ये निर्णय, जो ये शासनादेश को रद्द कर दिया है, इसके बारे में आप पेपरों में भी देख सकते हैं। इस कोर्ट ने इस आदेश को जो है वो रद्द कर दिया है। लेखाकार को पदावनत कर कनिष्ठ लिपिक बनाने का आदेश खारिज। हाईकोर्ट ने कहा सरकार का आदेश सही नहीं। बिल्कुल, कनिष्ठ लिपिक से सहायक लेखाकार और फिर लेखाकार के पद पर प्रोन्नत होने के बाद पदावनत कर फिर से कनिष्ठ लिपिक बनाए जाने के सरकार के आदेश को कोर्ट ने खारिज कर दिया है। कोर्ट ने सरकार के आदेश को कानून की मंशा के विपरीत माना है। देखिए, कोर्ट हमेशा नेचुरल जस्टिस पे काम करता है। नेचुरल जस्टिस यही कहता है कि आपकी गलती का खामियाजा दूसरा नहीं उठाएगा। आपने जूनियर असिस्टेंट को सहायक लेखाकार बनाया, उसके बाद सहायक कोषागार लेखाकार से उसको लेखाकार बनाया, मतलब वो आपके, आप जिस पद पर भर्ती, आप 540 पदों की बात कर रहे हैं उससे भी सीनियर अकाउंटेंट बना दिया, और अब आप कह रहे हैं कि अकाउंटेंट को दो पद डिमोट करके जूनियर असिस्टेंट बना दिया जाए, ये नेचुरल जस्टिस में नहीं आता। इसलिए सरकार, कोर्ट ने सरकार के इस आदेश को एक ही झटके में खारिज कर दिया है। और अब उन्होंने कहा है कि सरकार का ये जो आदेश है वो सही नहीं है, और याची को, कोर्ट ने यह भी कहा है, याची को लेखाकार के पद से उससे कनिष्ठ लिपिक के मूल पद पर पदावनत नहीं किया जाएगा और लेखाकार को अनुमन्य तनख्वाह व अन्य सेवा संबंधी लाभ जो है वो यथावत दिए जाएंगे जो उसे मिल रहे थे। मतलब किसी का भी डिमोशन नहीं होगा, जो भी लोग प्रमोट किए गए वो सब यथावत रहेंगे और उनको वही तनख्वाह जो है वो दी जाएगी। अब दोस्तों बात ये आती है कि शासन ने आपके पद को पदों का जो है वो निरस्त करने का, अधियाचन वापस लेने का निर्णय क्यों लिया? वो उन्होंने दोस्तों इसीलिए निर्णय लिया है कि 540 जो सहायक कोषागार लेखाकार का पद है उस पर डायरेक्ट भर्ती होने का प्रावधान नहीं है, उस पर डायरेक्ट भर्ती होती ही नहीं है। अब सरकार को ये करना पड़ेगा कि जो डायरेक्ट भर्ती के पद हैं, दोस्तों बिल्कुल निराश मत होइएगा, क्योंकि जो डायरेक्ट भर्ती के पद हैं वो सारे के सारे पद खाली होंगे, बहुत सारे पद खाली होंगे, बहुत बड़ी संख्या में। सहायक कोषागार लेखाकार के पद पर तो भर्ती नहीं होगी 540 पदों पर, क्योंकि वो अध्याचन सरकार ने वापस ले लिया है, वापस लेना ही था। ये बात हमने बहुत एक साल पहले ही, एक डेढ़ साल पहले ही आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताई थी। उस वीडियो का भी मैं लिंक आप लोगों को दोस्तों डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, वो वीडियो एक बार ज़रूर देखिएगा आप लोग, उसमें आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि सीनियर जो है असिस्टेंट ट्रेजरी अकाउंटेंट के पद पर डायरेक्ट भर्ती नहीं होती है। तो वो चीज़ एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, उस वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। और बिल्कुल भी दोस्तों ये सरकार की आ, कुछ लोगों की गलती की वजह से खामियाजा आप लोगों को भुगतना पड़ रहा है। मैं अंत में आप लोगों से यही निवेदन करूंगा दोस्तों कि बिल्कुल धैर्य बनाए रखिए।
इस मामले में फिर से सुनवाई होनी है। कोर्ट, सरकार ने यह एफिडेविट कोर्ट में लगा दिया है कि हमने 540 पदों का जो अधियाचन है वो वापस ले लिया है। इसमें अब कोर्ट कोई आगे शायद सुनवाई भी ना करे। इसमें आप लोग फिर से कोर्ट जा सकते हैं, कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं कि हमारा जो समय बर्बाद हुआ है, जो मेहनत बर्बाद हुई है, जो हमारा मान सम्मान के जो हानि पहुँची, जो ठेस पहुँची, उसका जो है वो कौन उसका जो है लेखा जोखा करेगा, उसके बारे में आप जो है कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। और जो भी संबंधित लोग हैं जिनकी गलती की वजह से ये आप लोगों को खामियाजा उठाना पड़ रहा है, उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, उनको नौकरी से सस्पेंड किया जाना चाहिए, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए कि उनकी एक छोटी सी गलती की वजह से आप लोगों को ये खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। और अंत में दोस्तों मैं यही कहूँगा कि आप लोग बिल्कुल धैर्य बनाए रखिए, बिल्कुल शांति से काम कीजिए। एक भर्ती रद्द हो जाने से आप लोगों का कोई भविष्य नहीं बर्बाद होगा दोस्तों, आप लोगों का समय बर्बाद हुआ वो वो वापस नहीं आ सकता। अब सरकार को सिर्फ ये करना चाहिए कि आप लोगों के हित में सभी भर्ती को रोक कर, सभी भर्तियों को रोककर, इस यूपी ट्रिपल एस सी की जितनी भर्तियाँ उनको रोककर आप लोगों की जो भी जूनियर क्लर्क, जूनियर अकाउंटेंट के पद पर जो भी भर्ती होती हैं, सभी कोषागार को लिखा जाए, सभी ट्रेजरी को कि तुरंत अधियाचन भेजें कि कितने पद उनके यहाँ खाली हैं, कम से कम 500-600 संख्या में 700-800 पदों खाली होंगे, उस पर तुरंत अधियाचन भेजा जाए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को और तुरंत अधीनस्थ आयोग को बोला जाए कि सभी भर्तियों को रोक दिया जाए और तुरंत ये नया विज्ञापन निकाल के जो बच्चे, जो आप लोग जिसको खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, उनको दोबारा से उनको शामिल किया जाए उस भर्ती में और उस पर तुरंत कार्रवाई की जाए। तुरंत आप लोगों को नौकरी एक साल के अंदर आप लोगों के हाथ में नौकरी होनी चाहिए, क्योंकि जो आपको तीन से चार साल बर्बाद हुए हैं उसका खामियाजा आप लोगों को नहीं भुगतना चाहिए, ना ना भुगतना पड़े। तो मैं सरकार से यही निवेदन करूँगा कि आप लोगों को नेचुरल जस्टिस, नैसर्गिक न्याय जिसे कहते हैं, नेचुरल जस्टिस करे सभी के साथ। कोर्ट ने उनके साथ नेचुरल जस्टिस कर दिया, लेकिन आपके साथ अन्याय हुआ है, आपको भी जस्टिस मिलना चाहिए और इसके लिए आप लोग एकजुट रहिए, एक साथ काम करिए, कोई भी हिंसक, कोई भी प्रदर्शन ऐसा मत करिए। आराम से, एकदम इत्मीनान से मिल बैठ कर रणनीति बनाइए, आयोग के अध्यक्ष जी से मिलिए, कोर्ट जाइए। वैसे आयोग की कोई सी भी प्रकार की कोई गलती नहीं है, जितनी भी गलती है वो सिर्फ ये जो कोषागार के लोग हैं इनकी गलती है। तो आप लोगों से यही यही निवेदन करेंगे कि बिल्कुल इत्मीनान धैर्य बनाए रखिए और आराम से आगे की रणनीति बनाकर काम कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो Assistant Accountant भर्ती से संबंधित जितने भी लोग हैं उनसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एक अगली वीडियो हम देंगे Assistant Accountant के पद पर उन अभ्यर्थियों के लिए जो ओ लेवल वाले हैं, जिन पर आगे क्या कार्रवाई होगी, कैसे उनका रिजल्ट आएगा, कैसे आएगा, उस पर एक अगली वीडियो हम जारी करेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।